इस तरह से होंडा शाइन बाइक में रिंग को फिट कीजिए, आपको कभी नहीं बाइक में व्हाइट स्मोक का प्रॉब्लम है, धुआं का प्रॉब्लम। आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। ये है मेरे पास देखिए होंडा शाइन बाइक का रिंग पिस्टन है मेरे पास, इसको अभी हम करेंगे असेंबल। जो होंडा शाइन बाइक में काफ़ी मैकेनिक को मन में डाउट रहता है कि अगर हम गलत रिंग फिट कर दिए तो बाइक में धुआं मार जाएगा, या रिंग पिस्टन किस तरह सेटिंग करें, टोटल स्टेप आपको बतलाएंगे। अभी देखिए इस ब्लॉक किट के अंदर हमने ब्लॉक के अंदर 25 का बोर करवाया, क्योंकि बाइक धुआं दे रहे थे। आप यहाँ पे लिखा हुआ आप देख रहे हैं जीरो पॉइंट पच्चीस, अभी पच्चीस नंबर का बोर करवाए हैं। और इस बाइक में भी रिंग को हम करेंगे इंस्टॉल। तो चलिए आपको फटाफट से बतला रहे हैं रिंग को किस तरह से इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले बात करें, जब भी आप ब्लॉक में बोर करवाते हैं तो पिस्टन का जो साइज है बिल्कुल फ्री साइज होगा, बिल्कुल टाइट बोर नहीं होगा। अगर बिल्कुल टाइट बोर रहेगा तो उस टाइम क्या होगा, कुछ ही दिन में आपका बाइक धुआं मार देगा। अगर उसके बाद बात कर ले तो जब भी आप बाइक में रिंग फिट करते प्रॉपर इसको पेट्रोल से अच्छा से वॉश कर ले, उसके बाद ही पिस्टन के अंदर रिंग इंस्टॉल करें। उसके बाद देखिए यहाँ पे इसका जो दो लॉक आता है, तो एक लॉक को हम इस तरफ फिट करते हैं, एक लॉक को इस तरफ फिट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये दो ठो जो लॉक आता है, एक लॉक को हमने पहले फिट कर लेते हैं, फिर उसके बाद गजल पिन की मदद से कनेक्टिंग रॉड से पिस्टन को ज्वाइंट कर लेते हैं, उसके बाद हम दूसरे तरफ का लॉक फिट कर देते हैं। अभी हम बात करेंगे रिंग, रिंग को किस तरह से इस पिस्टन में असेंबल करें ताकि बाइक जो है धुआं न दे। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं, तो देखिए पिस्टन पे आपको लिखा हुआ है केटीसी और I N. तो I N जो लिखा हुआ है इसका मतलब हो गया इनलेट, या I N जो लिखा है ये रहेगा आपको कार्बोरेटर की तरफ। जी हाँ फ्रेंड्स, यहीं पे काफी मैकेनिक मिस्टेक करते हैं। I N को क्या करते हैं, एग्जॉस्ट तरफ। इसका I N का मतलब इनलेट, जिधर से पेट्रोल और एयर जाता है हेड के अंदर, ब्लॉक के अंदर, उस तरफ आपको रखना I N को। ये जो आप दे रहे छोटा कट, इसको देना साइलेंसर की तरफ, यानी कि एग्जॉस्ट की तरफ। देखिए आप लोगों की पता होगा कि टोटल आपको बाइक में पांच रिंग आ रहा है। ये जो तीन एल, तीन को ये जो देख रहे हैं, तीन एल रिंग है, दो कंप्रेसर रिंग है, एक लोअर एक अपर। सबसे पहले जो हम बाइक में इंस्टॉल करेंगे वो आपको नेट वाला रिंग इंस्टॉल करेंगे। इसमें भी काफी क्लाइंट को मन में, काफी मैकेनिक को मन में डाउट आते रहता है, इसका एम बना या फिर डब्ल्यू। तो यहाँ पे देखिए इसको ऊपर की तरफ रखेंगे, इसका डब्ल्यू बन रहा है, जस्ट इसको नीचे की तरफ रखेंगे उसका यहाँ पे एम बन रहा है। अभी हम फिलहाल इसको क्या करेंगे, एम बनाएंगे, इसको डब्ल्यू नहीं बनाना है, इसको एम बनाना है। आप कोई भी तरफ रख सकते हैं, इससे मुझे कोई भी डिफरेंट नहीं। और यहाँ पे जो I N लिखा है तो I N का जस्ट मैग्नेट तरफ गजल पिन के सामने आपको इसका कट देना है, गजल पिन के बगल में, गजल पिन के जस्ट बगल में यहाँ पे फिट करेंगे। ये हो गया इनलेट तरफ, ये हो गया आपको एग्जॉस्ट तरफ। एग्जॉस्ट तरफ से जस्ट बगल में गजल पिन के साइड यहाँ पे हम इस एल रिंग को इंस्टॉल करेंगे इस तरह से। थोड़ा घूम गया कट को हम थोड़ा मूव करके यहाँ पे ला लेते हैं। देखिए जो हमारा एल रिंग का गैप दिया वो यहाँ पे दिए हैं, वो भी गजल पिन के जस्ट बगल में। अब इसमें हम फिट करेंगे एक लोअर एल रिंग। तो देखिए जब भी हम लोअर एल रिंग को यहाँ पे पुश करते हैं, एक तरफ जा रहा है तो जो मुंह इस तरफ भाग रहा है उसको देना है आपको नीचे की तरफ। नीचे वाले रिंग में नीचे की तरफ इस ये फेस नीचे जा रहा है तो नीचे वाले रिंग को नीचे की फेस में देना है, नीचे की तरफ रखना है, वो भी आपको इनलेट तरफ और इस पॉइंट पे आपको रखना है। यहाँ पे देखिए एक रिंग को हमने कहाँ पर दिए, देखिए एक रिंग को हमने यहाँ पे दिए, इस वाले पॉइंट पे यहाँ पे डाल दिए। तो फ्रेंड देखिए एक रिंग को हमने यहाँ पे ला करके सेटिंग कर दिया। अब जस्ट इसका दूसरा जो आयल रिंग है उसको देखिए इस तरफ से दबा रहा है तो एक मुंह आपको ऊपर जा रहा है, तो ऊपर वाले रिंग को ऊपर की फेस में रखना है, उसका गैप देना है आपको जस्ट इसके सामने एग्जॉस्ट साइड से, वो भी आपको इस कॉर्नर पे देना है। यहाँ पे देखिए पिस्टन के इस फेस में बिल्कुल रिंग को नहीं देना तो रिंग कट जाएगा। आपको जब भी रिंग देना आपको इस पॉइंट पे रिंग फिट कीजिए। अब हम इसमें फिट करेंगे कंप्रेसर रिंग। ये जो ब्लैक वाला रिंग है इसको ये आ जाता है टॉप टू में, और यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए टॉप टू, आपको शायद कैमरा में दिख जाए, देखिए यहाँ पे इस पे लिखा हुआ है टॉप टू, और टॉप टू जो रिंग है मेरा उसको हम सेटिंग करें। देखिए जस्ट इसका जो एल रिंग का हम यहाँ पे गैप दिए हैं, तो अब जो हम इसका जो कंप्रेसर रिंग को सेटिंग करेंगे उसको सेटिंग करेंगे। यहाँ जो कंप्रेसर रिंग है इसको देंगे इनलेट की तरफ, वो भी इस पॉइंट पे देंगे। यहाँ पे देखिए इसको हम चलिए आस्ते से सेटिंग कर लेते हैं। जो फेस पे लिखा हुआ है ये टॉप टू उसको रखना है ऊपर की तरफ। इस तरह से हम इसको थोड़ा आस्ते से रिंग को सेटिंग कर लेते हैं। रिंग को हमने देखे यहाँ पे प्रॉपर सेटिंग कर लिए। अब इसके बाद हम सेटिंग करेंगे इसमें टॉप वन रिंग, जो हमारे टॉप वन जो रिंग आ रहा है इसको सेटिंग करेंगे, उसका गैप देंगे एग्जॉस्ट तरफ, वो भी इस कॉर्नर पे। जो लिखा हुआ भाग है उसको आपको ऊपर की तरफ रखना है। देखिए रिंग का काम मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। देखिए जो हमारा टॉप वन जो कंप्रेसर रिंग है उसका गैप हमने दिया है, जो कट वाले जो है ना इसके पॉइंट पे आपको यहाँ पे दिए हैं, इस वाले पॉइंट पे आपको रखना है। एग्जॉस्ट साइड रखना है टॉप वन का गैप, वो भी इस कॉर्नर पे, जस्ट उसके सामने यहाँ पे आपको देना है टॉप टू कंप्रेसर रिंग का, जो कि हमने कुछ इस तरह से यहाँ पे देखिए डाल रखे हैं, इस इस खांचा के सामने, जस्ट इसके खांचा के सामने यहाँ पे दिए हैं। अब उसके बाद बात कर ले तो आयल रिंग का गैप, देखिए जो हमारा अपर आयल रिंग है उस आयल रिंग का गैप हमने एक का गैप हमने यहाँ पे दिए हैं। देखिए एक गैप यहाँ पे हमने दिया है अपर आयल रिंग का, जो हमारा लोअर आयल रिंग है उसका गैप हमने यहाँ पे दिया इस वाले पॉइंट पे। इस फेस में आपको बिल्कुल नहीं देना, जब भी आप रिंग फिट करते हैं इस पॉइंट पे दीजिए। तो एक हमने गैप यहाँ पे दे दिए, एक गैप यहाँ पे दिया, एक गैप यहाँ पे दिए हैं। देखिए यहाँ पे हो गया सेटिंग। जस्ट इसका जो वेल एक्सपेंडर रिंग है जिसको हम लोग एम बनाया डब्ल्यू जो नेट वाले रिंग है इसको हमने फिट किया है, वो भी गजल पिन के जस्ट बगल में इस पॉइंट पे, गजल पिन का सामने नहीं देना, इस पॉइंट पे आपको सेटिंग करना। इस तरह से होंडा सैन बाइक में रिंग को फिट कीजिए, आपको कभी नहीं बाइक में व्हाइट स्मोक का प्रॉब्लम है, धुआं का प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं है, सौ परसेंट आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो आप समझ गए किस तरह से जो हम लोग रिंग फिट करते हैं। इस तरह चाहे आप बाइक में नया ब्लॉक किट इंस्टॉल कर रहे हैं या फिर ब्लॉक में बोर करवा रहे हैं, उस टाइम आप इस तरह से रिंग को फिट कीजिए, आपको बाइक में कभी नहीं व्हाइट स्मोक का प्रॉब्लम आएगा। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर नया ब्लॉक किट डाल रहे हैं उस टाइम रिंग फिट करने का दूसरा भी एक तरीका है। अगर उस टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो चाहिए तो आप एक बार कमेंट बॉक्स में बतलाइएगा। और रिंग सेटिंग करने का मेरा अनुभव कैसा आप एक बार कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसके ऊपर नया वाला इंजन ऑयल डालने के बाद ही इस ब्लॉक के अंदर इस पिस्टन को आपको फिट करना है।
तो फ्रेंड्स इसी तरह से और भी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे YouTube channel bike point Khajauli को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, welcome.